बावापुरे प्रदेश से कॉंग्रेस को जन्वत मिल रहा है और क्या मानते हैं, क्या एक्स्टेक्टर रहा है और कैसा लग रहा है? चीतना हमेशा अच्छा लगता है लेकिन इसके साथ में जवाबदारी का भी बहुत गहरा एहसास होता है जब लोगों का अपने विश्वास चाहा, विश्वास मांगा और लोगों ने इस विश्वास को दिया है तो बड़ी जिम्मेदारियों का भी एहसास होता है कॉंग्रेस की सरकार अब तो लगता है कि बन रही है, बन जाएगी इतना बड़ा परिवर्तन नहीं हो पाएगा कि कॉंग्रेस अब भवमत से दूर रह जाए और जिन जिन बातों को राहूल जी ने कहा, जिन जिन बातों को कॉंग्रेस पार्टी ने चुनाओ के दर्मियान कहा उनको पूरा करने की जवाबदारी अब हम कॉंग्रेस के साथियों की रहेगी जो निर्वाचितों की विदाय के रूप में और सरकार का हिस्सा बनेगा अब जन घोशना पत्र और किशान का मुद्दा सबसे अहम माना जा रहा है क्या लगता है क्या एक्सफेक्टर था इसका निसंदे किसानों का मुद्दा जो राहुल जी ने जान के और भाब के सबसे पहले उठाया था सीधापूर में जो उनकी पहली बैठक हुई थी पहली मीटिंग हुई थी किसान समेलन हुआ था उस समें आचार सहिता भी लागू नहीं हुई थी चुर्दाओं की घोशना भी नहीं हुई थी और वहीं से जो उन्होंने सपष्ट एक लाइन दी कि किसानों के लिए हमको फोकस करना है किसानों की बातों को हमको आगे लाना है किसान बहुत तकलीफ में हैं बहुत दबाव में हैं उनकी आर्थेक हालात बहुत चिंता जनक हैं 36 गड़ में सरवाधिक गरीबी का प्रतिशत पूरे देश में जब बना हुआ है तो हमारा ध्यान ग्रामीन छेत्र में भी विशेश करके जाना होगा ग्रामीन छेत्र के साथ में कॉंग्रेस ने शेहरों की तरफ भी ध्यान बना के रखा साच के कर्मियों की तरफ भी ध्यान बना के रखा युवाओं की तरफ भी ध्यान बना के रखा महिनाओं की तरफ भी ध्यान बना के रखा सिक्षा के स्तर के संदर में भी कॉंग्रेस ने अपने विचार स्पस्ट रूप से रखे स्वास की एक नई बहुत महत्वा कांख्शी योजना को कॉंग्रेस ने प्रस्तुत किया जन्पतनिधियों के मान सम्मान और उनके अधिकारों के संदर में कॉंग्रेस ने जिन बातों को रखा आदिवासी छेत्रों में पांचवी अनुसूची पेसा कानून वन अधिकार कानून जिसमें आदिवासी समाज के साथ अन्य समाज के भी अधिकार जो अभी तक पूर नहीं हुए थे और रमन सिंग की सरकार ने 2006 के कानून को 12 साल में भी ठीक तरीके से लागू नहीं किया था ऐसे बहुत सारे मुद्दे थे जिनको कॉंग्रिस ने उठाया तो चाहे वो दुकानदार हों चाहे वो सबजी बेशने वाले हों चाहे वो आटो रिक्षा चलाने वाले हों चाहे साइकिल चलाने वाले हों चाहे रेलवे स्टेशन में काम करने वाले हमारे शमिक कूली भाई हों चाहे उद्योगपती हों, चाहे मचली पालन करने से जुड़े हुए समाज के तबके हों, गव पालन से जुड़े हुए समाज के तबके हों सबके लिए कॉंग्रेस ने सोचके जिन बातों को सामने रखा मुझे लगता है कि 36 गड़ के मद्दाताओं ने विश्वास किया और कॉंग्रेस को ये अफसर दिया है कि उनकी उम्मीदों को आने वाले सालों में आने वाले समय में कॉंग्रेस पूरा करे पूलिंग बूत के बाहर भी और चारों तरफ से भी ऐसा आवा जा रही है और लोगों में उमंग भी है कि अब नया सीम आप होंगे क्या कहना चाहिए ये अपने अपने छेत का आकलन रहता है सौभाविक है कि अपने साथ ही को आदमी आगे बढ़ाना चाहता है लेकिन हमें इंतिजार करना चाहिए कॉंगरेस विधायक दल के बैठक का और कॉंगरेस विधायक दल की बैठक में जिनके लिए भी रायशुमारी होती है और वो रायशुमारी हमारे senior leaders के माध्यम से high command तक जाती है high command अंतिन निर्मने लेंगे और जो निर्णे होगा वो आपचारिक रूप से मुखी मंत्री के रूप में अपनी टीम का गठन करके एक अच्छी टीम को चलाने की जवाबदारी वो जरूर उठाएंगे मेरे को इस बात का भदपूर विश्वास है अब आपका किता परिश्वास माना जा रहा है 99 परसेंट आपका आपका है सीम बना अभी तुम्हे ने जैसे पता है कि विधायक दल की पैठे बैठक के पहले सब का शूर्ने प्रतिशत चांद से किसी को भी अपने आपको आगे करना या किसी प्रकार का आकलन करना ये प्रज समझेंगे और अपनी बातों का आखिलन करके आगे हाइक कमांड को अफगत करेंगे और हर दल में ऐसे ही प्रक्रीया होती है कॉंग्रेस में भी हम लोग चाहते है की और रहुल जी विशेष करकी ये चाहते हैं कि प्रजातांत्रिक प्रक्रियाओं के माध्यम से राय शुमारी होके अंतिम निर्ने उनके माध्यम से सामने आ जाएगा